दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे ऑटोमोटिव सेक्टर का एक अहम स्टॉक के बारे में जो कि कंपोनेंट का, ऑटोमोटिव कंपोनेंट का मैन्युफैक्चरिंग एंड मार्केटिंग दोनों करता है। और ये एक एमएनसी कंपनी है और इसका नाम है Minda Industries limited. तो यहाँ पे जैसे कि हम लोग को पता है जब बहुत ज़्यादा रिसेशन आया हुआ था ऑटोमोबाइल सेक्टर में, इसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुआ था, राइट। तो यहाँ पे जब कोरोना के बाद इसमें बहुत ज़्यादा उछाल आया हुआ है, चाहे टू व्हीलर का देख लीजिए, चाहे फोर व्हीलर का देख लीजिए और कमर्शियल व्हीकल में भी देख लीजिए, तो उसका इफेक्ट इसका ऊपर भी आया हुआ है। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे इसका जो मूवमेंट है ये कितना जेन्युइन है और आगे कितना तक टिकने वाला है, और उसके साथ साथ Technical Analysis में हम लोग बात करेंगे इसका प्रॉपर प्राइस रेंज, और उसमें सबसे अहम भूमिका रहेगा कि हम लोग इसका स्विंग ट्रेड में हम लोग ज्यादा इनकम कर सकते हैं या हम लोग को इसका पोर्टफोलियो स्टॉक बनानी चाहिए। तो आज पर द प्रैक्टिस, उससे पहले हम लोग फंडामेंटल और फाइनेंशियल एनालिसिस करेंगे और सबसे पहले एनुअल रिपोर्ट भी चेक कर लेंगे। तो आखिर तक वीडियो के साथ मेरे साथ बने रहिएगा सो that आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन सही से मिल सके। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ बात करने वाला हूं आज Minda Industries limited के बारे में। तो सबसे पहले जैसे कि रेवेन्यू मॉडल के ऊपर हम लोग बात करते हैं तो 1920 के ऊपर बात किया जाए तो सबसे हाईएस्ट अगर रेवेन्यू निकला हुआ है that is from switching systems. तो स्विचिंग सिस्टम में एक मार्केट लीडर है ऑटोमोटिव सेक्टर में इंडिया में। तो यहाँ पे 2014 करोड़ का रेवेन्यू यहाँ पे जनरेट किया हुआ है, करेक्ट। और उसके बाद अगर कहीं पे उसका सेकंड हाईएस्ट रेवेन्यू जनरेट हुआ that is from lighting system, और लाइटिंग सिस्टम में इसका जो रेवेन्यू आया हुआ है 1223, करेक्ट। और बाकी का प्रोडक्ट के ऊपर 794, फिर आपका जो अकोस्टिक सिस्टम होता है उसमें 653 करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू दिख रहा, दिख रहा है, और लाइट मेटल टेक्नोलॉजी में 781 करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू दिख रहा है। और सबसे जो अहम भूमिका है, जो कभी भी रिसेशन आ जाए या कभी भी कोई पैंडेमिक आ जाए, कोई भी सिचुएशन आ जाए, चाहे ऑटोमोटिव सेक्टर में गिरावट भी आ जाए, उसको एक ही चीज सस्टेन करके रख सकता है, उसी कंपनी को एक ही चीज सस्टेन करके रख सकता है, that is after market sales, जो जिसमें कि बॉस इसमें आप लोग को पता है कि कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और यहाँ पे इसका 558 करोड़ का रेवेन्यू यहाँ से आ रहा है। तो इसका मतलब है कि इसका छोटा सा जो हिस्सा है वो उसको सपोर्ट करेगा फॉर the long term. और यहाँ पे कभी भी कुछ भी प्रॉब्लम आ जाता है तो आफ्टर मार्केट सेल्स को तो कभी रुकने वाला है नहीं, because automotive का सेक्टर का जो प्रॉब्लम है कि उसका जो बिक्री बंद हो जाता है, उसका जो सेल्स बंद हो जाता है, बट एग्जिस्टिंग जो ऑटोमोटिव रहता है उसका तो आफ्टर मार्केट सेल्स तो होना चाहिए, राइट। तो उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो आफ्टर मार्केट सेल्स में कंपनी का एक रिकरिंग रेवेन्यू निकल के आ सकता है, करेक्ट। और यहाँ पे मैं बात करूंगा अगर बाकी सब चीज की, तो यहाँ पे इसको अगर देखा जाए तो Minda Industries limited की सब्सिडरी और जॉइंट वेंचर के ऊपर, तो यहाँ पे लगभग आप लोग को टोटल मिला देगा तो 50 प्लस आपको आंकड़े मिल जाएगा। और यहाँ पे जो 19 एंड 20 में वो दिखा रहा है कि 5 एक्विजिशन ऑलरेडी किया हुआ है और 20 प्लस प्रोडक्शन लाइन भी सेटअप किया गया है। और सबसे अच्छी बात है जो कि इंडिया का जो कंपनी होता है उसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए थोड़ा सा मतलब पीछे हट जाता है, तो वो है आर एन डी सेंटर्स। और यहाँ पे आर एन डी सेंटर्स में आप लोग को 10 प्लस दिख जाएगा फ्रॉम 2019 एंड 20। तो यहाँ पे इस जो टोटल को आप अगर आप लोग देखोगे तो इसके पास बहुत बड़ा मार्केट शेयर है और बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। तो उसको लेके अगर हम लोग फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट में देखा जाए तो बहुत अच्छा खासा ग्रोथ दिखने वाला है Minda Industries में, करेक्ट। तो हम लोग सीधा चलते हैं इसका आ, बाकी सब चीज जो है आप लोग तो आराम से पढ़ ही सकते हो, जो आपको साथ फोकस पे बोलना था मैं आपको ये प्रेजेंट किया हूँ। और यहाँ पे अगर Minda Industries का हम स्क्रीनर डॉट कॉम के ऊपर बात करें तो यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन दिख जाएगा 10,926 करोड़ का, यहाँ पे एक मिड कैप कंपनी जैसा यहाँ पे प्रतीत हो रहा है। और यहाँ पे डेट के ऊपर बात किया जाए 1076 करोड़ का और डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 0.53। हम लोग का जो थ्रेशोल्ड होता है 1, उससे लगभग 53% के आसपास है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं। उस प्रोसेस में अगर बात किया जाए तो debt to debt to equity ratio उतना ज्यादा हम लोग को फर्क नहीं पड़ने वाला है, करेक्ट। और यहाँ पे अगर डेट है तो आरओई हम लोग को देखना उतना ठीक नहीं होगा, करेक्ट। और यहाँ पे सबसे अहम भूमिका जो निभाता है that is ROC, return on capital employed, that is 11.8%। अगर पीएस के ऊपर कंपैरिजन किया जाए जितना ऑटो एंसिलरी कंपनी है तो यहाँ पे आरओसी आप लोग का सबसे हाईएस्ट तो दिख जाएगा अमर राजा बैटरी का, लेकिन ये बैटरी सेगमेंट में काम कर रहा है। और बाकी के ऊपर अगर देखा जाए तो 19 दिख रहा है Minda Industries में। तो ऑन एन एवरेज जो आरओसी है उसके आसपास ही ये ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे जो पी आप लोग को दिखेगा दैट इज 330.49। यहाँ पे जो पी आप लोगों को दिख, दिखता है काफी ज्यादा दिख रहा है। और यहाँ पे आप लोग देख, देख सकते हो कि उतना ज्यादा पी तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, काफी ज्यादा ओवर वैल्यूड के ऊपर यहाँ पे काम कर रहा है। तो उस हिसाब से अगर पी के ऊपर कंपेयर करोगे तो मार्केट उसको अच्छा वैल्यूएशन पे ट्रेड ले रहा है और यहाँ पे काफी ज्यादा वैल्यूएशन पे ये ट्रेड कर रहा है। और प्रोमोटर होल्डिंग के ऊपर बात किया जाए सीधा सीधा 70.9% का प्रोमोटर होल्डिंग है, जो कि हम लोग कोई दिक्कत की बात नहीं है। और प्लेस परसेंटेज के हिसाब से बात किया जाए तो कंप्लीटली 0% है, राइट। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से यहाँ पे हम लोग कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन changes in share holding pattern वो हम लोग को देखना है अगर, तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि प्रोमोटर होल्डिंग 71.05 से 70.88% तक घटा हुआ है लास्ट 3 साल में। उतना ज्यादा गिरावट नहीं है, उतना मतलब आप हम लोग को वरी होने का कोई जरूरत भी नहीं है। और यहाँ पे एफ I का जो होल्डिंग है वहाँ पे अच्छा खासा बढ़ा हुआ है, लगभग आप लोग बोल सकते हो 1.4 1.5 के हिसाब से यहाँ पे बढ़ा हुआ है। डीआईए का होल्डिंग भी बढ़ा हुआ है और लेकिन पब्लिक का होल्डिंग यहाँ पे लगभग 4% के हिसाब से घटा हुआ है। तो अगर प्रोमोटर एफआई और डीआई के बेस पे उसी प्रोस्पेक्ट में अगर बात अगर आप लोग करोगे शेयर होल्डिंग पार्टनर में, देन यहाँ पे एक बुलिश संकेत जरूर मिल रहा है, तो उसके हिसाब से आप लोग को भी रिस्पॉन्ड बिल्कुल करनी चाहिए। और यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर बात किया जाए तो नेट प्रॉफिट आप लोग को यहाँ पे दिख जाएगा थोड़ा सा कंसिस्टेंस तो नहीं दिखेगा, लेकिन स्टिल यहाँ पे अगर बात किया जाए 2014 टू 2018 यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आएगा। फिर 2019 में गिरावट आया था और 2020 में काफ़ी ज़्यादा गिरावट आ चुका है। लेकिन यहाँ पे लास्ट 12 महीने के हिसाब से बात किया जाए सिर्फ और सिर्फ 15 करोड़ का प्रॉफिट दिखा रहा है और दो क्वार्टर का जब इसका रिजल्ट निकल जाएगा तो आप लोग को पता चल जाएगा कि इसका जो 15 करोड़ का जो इसका जो एक्सपेक्टेशन था वो बहुत सारे न्यूज आ जाएगा और इसमें गिरावट भी दिखा सकता है व्हेन मार्च 2021 का रिजल्ट निकल जाएगा तब, करेक्ट। तो ये था फंडामेंटल एनालिसिस। और मैं आपको कैश फ्लो के ऊपर मैं थोड़ा सा बात कर लेता हूँ। यहाँ पे तीन साल का फ्री कैश फ्लो 45.1 करोड़ का दिखेगा और लास्ट पांच साल का जो फ्री कैश फ्लो 101 करोड़ का दिख जाएगा। कंपनी खाली प्रॉफिट नहीं कमा रही है, कैश फ्लो भी जनरेट कर रही है, जो कि एक काफी अप्रिशिएबल बात है, करेक्ट। और यहाँ पे जो फाइव एट थर्टीन का जो चार्ट है उसके हिसाब से आप लोग को एक उछाल दिखेगा और इसका जो उछाल दिखाया हुआ है छोटा सा कंसोलिडेशन के बाद फिर से उछाल दिखाया हुआ है और इसके साथ इंटेंसिटी भी है और इंटेंसिटी बरकरार रह सकता है ऐसा प्रतीत हो रहा है। और वन वीक के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे भी हम लोग को एक नजरिया मिल जाएगा। यहाँ पे जो क्रॉसओवर हुआ है इंटेंसिटी के साथ, इसका भी अभी भी इंटेंसिटी बरकरार है। तो for the medium term also you can see a bull trend in Minda Industries Limited. One month के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे भी सेम सिचुएशन आप लोग को देखने के लिए मिलेगा, क्रॉसओवर के बाद उछाल और उछाल के साथ साथ अच्छा खासा इंटेंसिटी भी। तो for the short term, for the mid term and for the long term, यहाँ पे अगर दो से तीन महीना का ऊपर बात भी किया जाए तो यहाँ पे एक उछाल देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन कुछ जो हम लोग का जो थ्रेट जो होता है, हम लोग का एक कसन रहता है, वो कसन में आपके साथ मैं बात करूंगा। उसका कसन है हम लोग का जो निफ्टी के साथ कोरिलेशन कोफिशिएंट। तो निफ्टी के साथ कोरिलेशन कोफिशिएंट है 0.83। इसका मतलब क्या हुआ, अगर निफ्टी बढ़ता है तो Minda Industries का जो स्टेक है वो भी, स्टॉक का प्राइस है वो भी बढ़ेगा। अगर यहाँ पे गिरावट होता है तो यहाँ पे आप लोग को भी गिरावट दिखने के लिए मिल सकता है सेम स्टॉक में। तो आप लोग कभी भी Minda Industries में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या ट्रेड कर रहे हो तो एक बार निफ्टी को ध्यान में रख के ही काम करना ज़्यादा सही रहेगा, करेक्ट। उसका बाद मैं आपको लेके लेके चलता हूँ हम लोग का जो मल्टीबैगर पैटर्न में। तो मल्टीबैगर पैटर्न तो इसको बनाया नहीं हुआ है, बट स्टिल 45 डिग्री स्लोप में है एंगल। तो यहाँ पे जब भी नीचे की तरफ आता है और यहाँ पे आप लोग को दिख जाएगा कि जब आ, कोशिश जब भी आप कीजिएगा तो 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, मतलब इसका जो ब्लू लाइन है उसके आसपास का अगर आप लोग अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हो स्टॉक तो देन आप लोग को एक अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता है for the long term, right. और ये एक मल्टीबैगर बन सकता है और इसी मल्टीबैगर को आप लोग ध्यान में रखते हुए आगे काफ़ी ज़्यादा आप लोग का इन्वेस्टमेंट रिटर्न मिल सकता है, करेक्ट। और इसका जो हम लोग का रिलायबल पैटर्न सबसे होता है हम लोग का कैंडलस्टिक पैटर्न, तो यहाँ पे जिस हिसाब से इसका चार्ट बना हुआ है तो हम लोग को एक स्विंग ट्रेड के हिसाब से दिख रहा है। तो इसका जो स्विंग ट्रेड के हिसाब से आप लोग को कैसे काम करना है, सबसे पहले इसका जो अपर वाला जब होता है तो उसमें थोड़ा सा आप लोग को रुक जाना है। जब भी नीचे में इसका जो नीचे वाला जो लाइन है उसको जब भी टच करता है उसके आसपास आता है, आप लोग अपना ट्रेड शुरू कर सकते हो।
कब कब नीचे आता है वो कैसे पता चलेगा, उस, वो भी आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल जितना बना हुआ है उस ग्रीन कैंडल के साथ वॉल्यूम उतना ज़्यादा सपोर्ट में नहीं है, तो इतना आप लोग बोल सकते हो कि यहाँ पे थोड़ा सा उछाल दिखाने के बाद इसका जो शॉर्ट टर्म target होगा लगभग आप लोग का 414, 15 रुपए, या अभी का सिचुएशन, अभी का जो प्राइस है उसमें 14-15 रुपए ऊपर, तो वहां से फिर नीचे जब गिरेगा तो आप लोग फिर से वहां पे उठा सकते हो, आप लोग ऐड कर सकते हो पोर्टफोलियो में। अगर इसको ओवरकम करता है, इसको पार करके ऊपर चला जाता है, तो यहाँ पे आप लोगों को एक अच्छा खासा ट्रेंड मिल सकता है, एक अच्छा खासा ब्रेकआउट मिल सकता है। तो उस ब्रेकआउट के बेसिस में आपको यहाँ पे क्रॉसओवर तो करेगा ही, क्रॉसओवर के साथ साथ आपका भी जो पोर्टफोलियो में जो स्टॉक है, आपका जो पैसा उसमें लगा हुआ है, उसमें भी अच्छा खासा रिटर्न कमा के देगा। तो ये था हम लोग का जो कैंडलस्टिक का एक व्यू। तो आप लोग कैसे रिस्पॉन्ड करना है वो आप लोग भी देख लेना। और यहाँ पे डाइवर्जेंस में जब देखा था तो उसमें ज़्यादा अच्छा खासा डाइवर्जेंस नहीं बना हुआ है, तो उसके बेसिस में हम लोग कोई कंक्लूजन नहीं निकाल सकते, तो उसका चार्ट मैं सामने नहीं लाया हुआ हूँ। और आखिर में हम लोग को जो कंक्लूजन पे लाने के लिए बहुत हेल्प करता है जो चार्ट है हम लोग का हाइकेनेसियन स्टॉकेस्टिक आरएसआई की, तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल जो बना हुआ था जब ये ओवरसोल्ड जोन में था तब हम लोग को ऑलरेडी ग्रीन सिग्नल मिल गया था, लेकिन अभी तक कंप्लीटली Selling सिग्नल किसी तरफ पे भी नहीं मिला हुआ है। तो यहाँ पे जो शॉर्ट टर्म का जो ट्रेंड है वो बुलिश ही रहेगा, उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। और वन वीक के ऊपर बात किया जाए, ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में जा चुका है, लेकिन स्टिल यहाँ पे कोई गिरावट का संकेत अभी तक नहीं मिला हुआ है। वन मंथ के ऊपर बात किया जाए, रेंज के अंदर ही है, तो हम लोग का जो कंटिन्यूसली जो ट्रेंड अभी बना हुआ है उसी ट्रेंड के हिसाब से चलेगा for the long term, correct. तो ये था हम लोग का Minda Industries का फंडामेंटल और Technical Analysis. कैसा लगा मेरे को एक बार कमेंट्स में जरूर बताना, और कौन सा स्टॉक के ऊपर आप लोग एनालिसिस चाहते हो वो भी आप लोग कमेंट्स में लिख सकते हो, सो that मैं कोशिश करूंगा कि उसका जो Technical Analysis और फंडामेंटल दोनों मैं प्रेजेंट कर सकूँ आपके सामने। और आपका जो भी अच्छा लगा अगर ये वाला जो स्टॉक है इसका एनालिसिस, तो लाइक कर सकते हैं, और यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि बहुत सारा इन्फॉर्मेशन, बहुत अच्छा खासा इन्फॉर्मेशन आपको सही टाइम पे सही ढंग से मिल सके। आपका अपना, अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का ख्याल रखते रहिए। अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाजत दीजिए। Thank you, thank you so much.